दोस्तों आप लोग देख सकते कितने बढ़िया हमारे बाजरी के बने हैं। दोस्तों ये बहुत ही कम समय में बन जाते हैं, बहुत ही हेल्दी होते हैं और बहुत ही tasty होते हैं। तो दोस्तों ये आज इंस्टेंट रेसिपी आप सभी के लोगों के लिए मैं लेकर आया हूँ, जिसका नाम है ढेबरिये। चलिए उसको बनाना शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे बड़े से बोल में हम लोग 2 कप जितने bajra ले रहे हैं। दोस्तों हम लोग bajra के ढेबरिये बना रहे हैं, इसलिए bajra इसमें मेन इंग्रेडिएंट्स है। अभी उसमें हेल्दी टच देने के लिए यहाँ पे मैंने 1 कप जितनी methi यूज़ की है, जिसको मैंने बारीक काट लिया है। तो अभी हम लोग उसमें थोड़ा सा लहसुन ऐड कर देंगे। दोस्तों लहसुन है वो हमारे हार्ट के लिए बहुत ही अच्छा होता है, इसलिए हम लोग यहाँ पे लहसुन का उपयोग कर रहे हैं। अब उसमें हम लोग डालेंगे हाफ कप जितनी coriander. दोस्तों इसमें coriander का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, इसलिए आप इसको ज़रूर डालिएगा। अभी हम लोग इसमें 2 मिर्च डाल देंगे। अभी उसके बाद उसमें मेन इंग्रेडिएंट्स आता है जो कि जिंजर गार्लिक का पेस्ट। दोस्तों अभी हम लोग इसमें मेन इंग्रेडिएंट्स डालेंगे जो कि curd है। दोस्तों दही है वो बहुत ही बढ़िया और अच्छा टेस्ट देगा हमारे ढेबरिये को। दोस्तों आप 2 कप bajra ले रहे हैं तो उसके साथ 4 चम्मच दही लीजिएगा और 1 कप ले रहे हैं तो 2 चम्मच दही लीजिएगा और इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों अब हम इसमें पानी डालकर इसका एक अच्छा सा बैटर बना लेंगे। बहुत थिक नहीं होना चाहिए दोस्तों ये, और बहुत ही पतला भी नहीं होना चाहिए। दोस्तों हमारे मेन ढेबरिया का जो बैटर है वो रेडी है। तो दोस्तों अभी हम लोग इसमें थोड़ा सा इंडियन टच देंगे। उसके लिए यहाँ पर हम लोग थोड़ी सी हल्दी और नमक डाल देंगे। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डाल दीजिएगा और हल्दी है वो कैंसर से प्रिवेंट करती है, इसलिए यहाँ पर हम लोग हल्दी का उपयोग कर रहे हैं, और वापस से इन सभी चीज़ों को हम लोग अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों हमारे ढेबरिये सॉफ्ट बने उसके लिए यहाँ पे हम लोग खाने का सोडा यानी कि मीठा सोडा डाल देंगे। वो मैं 1 टेबलस्पून जितना डाल रहा हूँ और फिर से इन सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। दोस्तों यहाँ पे मैंने तवे को गर्म करने के लिए रख दिया है, उसमें थोड़ा सा तेल डाल देंगे और पूरे तवे को ऑयल से ग्रीस कर देंगे।
हमारा जो तवा है वो ऑलरेडी गर्म हो चुका है। अभी हम लोग इसमें हमारा जो बैटर है वो धीरे धीरे करके डालेंगे। दोस्तों हमें इसको बहुत ही स्प्रेड नहीं होने देना है, इसको अपने आप से स्प्रेड होने देना है। दोस्तों इसको फ्लिप करके देख लेते हैं कलर आया है कि नहीं। दोस्तों आप अपने तरह से इसमें ऑयल डालिएगा और इसको पूरी तरीके से अच्छे से फ्राई कीजिएगा। चलिए अब हम लोग इसको फ्लिप करके देख लेते हैं कि हमारा जो ढेबरिया है वो नीचे से रेडी हुआ है कि नहीं। वाह दोस्तों क्या कलर आया है, आप लोग देख सकते हैं, खाने का मन हो गया ना। तो दोस्तों इसी बात पर मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।